जर काय तुम्हाला आयुष्यात असेच फिजिक्सचे कॉन्सेप्ट वापरायचे असेल डे इन डे आउट लाईफमध्ये तर नक्कीच जॉईन करा GAWANDE सरांचे फिजिक्स क्लासेस। ओके, तो चलो हमारा आज का नया टॉपिक है बच्चों magnetic effect of electric current. अब ये चैप्टर को ना हम बहुत अच्छे से प्रिपेयर करेंगे क्योंकि ये चैप्टर काफ़ी तकलीफ देता है। Okay, so welcome back everyone, I am Tejas GAWANDE और इस लेक्चर में हम बात करेंगे magnetic effect of magnetic effect of electric current. Clear? तो हमारे एक्चुअली दो चैप्टर हैं। ये एक चैप्टर होता है magnetism, okay, and magnetic effect of electric current. तो ये अराउंड एक लंबी सीरीज चलेगी, मैं इसमें अराउंड 20 से 25 लेक्चर डालूँगा और आपके पूरे कॉन्सेप्ट जो कि जेईई और नीट एग्जाम को क्लियर करने में हेल्पफुल होंगे 2024 के पूरे क्वेश्चन के साथ, पूरे टॉपिक के साथ इस टॉपिक को, इस चैप्टर को मैं एक्सप्लेन करूंगा। ठीक है, अब वन बाय वन जब मैं स्टोरी स्टार्ट करूंगा, अब आपको बस इस वीडियो को एटलीस्ट पहले वीडियो को तो भी, अ, गलती से भी 1.5 पे या 2 पे मत चलाना। मैं इस वीडियो को मैक्स टू मैक्स, अ, 20 मिनट के ऊपर नहीं स्ट्रेच करूंगा, आपका टाइम नहीं वेस्ट करूंगा। लेकिन अगर आपने इसको टू एक्स पे चला दिया तो मुझे क्या कहना है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि ये फाउंडेशन लेक्चर है तो समझेगा ही नहीं, ये चैप्टर ही नहीं समझ में आएगा। तो स्लोली स्लोली जाओ, बिल्कुल भी कुछ स्किप मत करो। ठीक है, अब मुझे इस चैप्टर को पढ़ाने से पहले आपको थोड़ा बैकग्राउंड देना पड़ेगा, आपको ये बताना पड़ेगा कि एक चार्ज क्या करता है और ये मैग्नेटिक फील्ड, ये चैप्टर का नाम ये आया कहाँ से है, पहले तो ये समझते हैं। सबसे पहले एक चीज़ देखो, हम बात करेंगे चार्जेस पे। हमने ऑलरेडी चार्जेस पे बात कर ली थी इलेक्ट्रोस्टैटिक ये चैप्टर में। सर फिर से चार्ज आ गया। अब समझो, मान लो कि आपके पास एक पॉजिटिव चार्ज है, तो ये पॉजिटिव चार्ज से क्या निकलती है? अगर ये पॉजिटिव चार्ज रेस्ट पे है, चार्ज एट रेस्ट पे अगर है तो उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज एट रेस्ट। तो ये चार्ज एट रेस्ट यानी कि इस पॉजिटिव चार्ज से इलेक्ट्रिक फील्ड निकलती है जो कि इस डायरेक्शन में होती है, जो कि कुछ ऐसे दिखाई देती है हमें। यही अगर नेगेटिव चार्ज होता तो यही इलेक्ट्रिक लाइंस उसके टूवर्ड्स आती थी। तो ये कौन सी फील्ड है बच्चों? ये इलेक्ट्रिक फील्ड है। ठीक है, अब अगर ये चार्ज, अगर ये आपका पॉजिटिव चार्ज रेस्ट पे ना होके, ये केस में ये अभी रेस्ट पे है, मतलब इसकी वेलोसिटी कितनी है, जीरो है। अगर ये रेस्ट पे ना होता और ये मूव हो रहा होगा, सपोज ये अगर मूव हो रहा है, इसके पास कुछ ना कुछ वेलोसिटी है, velocity not equals to zero है। ठीक है, तो आप समझो, एक सेकेंड मुझे बस पेज ऐड, हाँ पेज ऐड कर लिया। अब मेरा क्या कहना है कि अगर आपका ये चार्ज, अगर आपका ये चार्ज मूव हो रहा है यानी कि मोशन में है, यानी कि किसमें है, मोशन में है, तो बच्चों इस चार्ज के पास अब सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं रहेगी, सिर्फ इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं रहेगी, अब उसके पास और एक एडिशनल फील्ड आएँगी और उसको हम कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड। क्या कहा मैंने? Magnetic field. Sir एक मूविंग चार्ज, मूविंग चार्ज के पास होती है electric field and magnetic field. तो मैग्नेटिक फील्ड को बेसिकली एम से नहीं बी से दिखाया जाता है। ये पॉइंट समझना ज़रूरी है। अब यहाँ पे तुम्हारे दो तीन कन्फ्यूजन्स होते हैं, अब इसको समझो, बिल्कुल टू एक्स से मत चलाओ वीडियो को। कन्फ्यूजन क्या होते हैं पहले ये समझो। कन्फ्यूजन नंबर वन कि सर मूविंग चार्ज के पास तो करंट भी होता है, है ना। इलेक्ट्रिक करंट की क्या डेफिनेशन लिखते हैं हम, charges flowing per unit time, फिर वो पॉजिटिव चार्ज हो या निगेटिव चार्ज हो, अगर चार्ज फ्लो हो रहा है तो वहाँ पे करंट है। हाँ ये पॉइंट सही है। अगर मूविंग चार्ज है बच्चों तो उसके पास करंट भी होता है, यानी कि करंट प्रोड्यूस होता है, साथ ही साथ मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होती है, और इलेक्ट्रिक फील्ड तो चार्जेस के पास रहती ही रहती है। ये तीन चीज़ें रहेंगे तुम्हारे लोगों के पास अगर तुम्हारा चार्ज क्या कर रहा है, मूव कर रहा है। मैंने यहाँ पे ये स्पेसिफाई नहीं किया है कि पॉजिटिव चार्ज मूव हो रहा है कि निगेटिव चार्ज, मैं सिर्फ कह रहा हूँ चार्ज, फिर वो पॉजिटिव क्यों ना हो या निगेटिव क्यों ना हो, दोनों चार्जेस में करंट भी प्रोड्यूस होगा अगर वो मूव हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड भी प्रोड्यूस होगी और वो इलेक्ट्रिक फील्ड भी जनरेट करेगा। क्लियर? ये होता है बच्चों कॉन्सेप्ट। ये क्या होता है? कॉन्सेप्ट। और एक तुम्हारा डाउट होता है जो मुझे बहुत से बच्चे पूछते हैं, उनका डाउट ये होता है कि sir magnetic field, magnetic field के लिए करंट की क्यों ज़रूरत है, मैग्नेटिक फील्ड के लिए मूविंग चार्ज की क्यों ज़रूरत है? यही मैग्नेटिक फील्ड तो हम बचपन में हमारे पास मैग्नेट्स होते थे, याद करो मैग्नेट्स के साथ तुमने खेला होगा, उस पर एक नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है, ठीक है। ये, ये भी तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करते हैं। फिर ये इनके कारण, ये मैग्नेटिक मटेरियल के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई और ये मूविंग चार्जेस के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुई, क्या इसमें कोई डिफरेंस है? नहीं। ये जो मैं बात कर रहा हूँ मैग्नेट की, चुंबक जिसको हम कहते हैं, जिसको, जिसके साथ आपने खेला होगा बचपन में, याद करो स्पीकर्स में वगैरह मैग्नेट्स रहते थे, तो वो जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है उसके लिए हमारे पास सेपरेट चैप्टर है, मैग्नेटिज्म एंड मैग्नेटिक मटेरियल्स, ये चैप्टर है। तो इसके बारे में मैं अलग से बात करूंगा, अलग से ये टॉपिक के बारे में अलग से चैप्टर है अपने पास। अभी मैं किसके बारे में बात कर रहा हूँ, अगर कोई चार्ज मूविंग है, अगर कोई चार्ज मूविंग है तो वो क्या प्रोड्यूस करता है, करंट। करंट के कारण क्या प्रोड्यूस होता है, मैग्नेटिक फील्ड। कैसे भी कह सकते हो आप इसे। अब आते हैं चैप्टर के नाम पे। क्या कहता है आपका चैप्टर का नाम, magnetic effect, Magnetic effect of electric current, magnetic effect of what? Electric current. यानी कि इलेक्ट्रिक करंट फ्लो होने के वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होती है, इसी का नाम है magnetic effect of electric current. Simple है, ज़्यादा कुछ दिमाग लगाना नहीं है। अब, अब बात करते हैं मुद्दे की। हमें क्रैक करना है जे डबल ई और नीट, हमें बेवकूफ़ी जैसा साइंटिस्ट नहीं बनना है। ये चैप्टर को लेके तुम लोग काफ़ी भावुक हो जाते हो और बहुत डेप्थ में पढ़ते हो। मैं डेप्थ में खुद ही लेके जाऊंगा आपको, लेकिन आपको एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू पढ़ना होता है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करूंगा लेटर बी के साथ। बी को हम बोलेंगे मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड, या फिर इसके बहुत से नाम हैं, मैग्नेटिक इंडक्शन, मैग्नेटिक इंडक्शन, या फिर, या फिर और एक नाम है, और एक नाम है मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी। क्या कहा मैंने? मैग्नेटिक फील्ड इंटेंसिटी। और ये नाम, ये नाम आपको ना न्यूमेरिकल में दिखाई देते हैं। किसमें दिखाई देते हैं? न्यूमेरिकल में। और आप होते हो कंफ्यूज कि सर दिया क्या है, तीन तीन नाम दिए हैं, कंफ्यूज नहीं होना है हमें। बी मतलब होता है बच्चों मैग्नेटिक फील्ड। अब बी का फॉर्मूला क्या होता है, अब समझो मैग्नेटिक फील्ड किसे कहते हैं। मैग्नेटिक फील्ड को कहा जाता है बच्चों, इमेजिन करो कि यहाँ से ऐसे मैग्नेटिक फील्ड जा रही है, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड ट्रैवल करते हैं ना, इमेजिन करो कि ऐसे एक मैग्नेटिक फील्ड जा रही है। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं क्या करता हूँ, इस मैग्नेटिक फील्ड में एक रिंग लेके आता हूँ। एक क्या लेके आता हूँ? एक रिंग, एक गोला। एक सेकंड, थोड़ा अच्छा गोला बनाता हूँ। एक रिंग लेके आता हूँ। चलो देखो, ये रिंग लाया मैंने। अब हो क्या रहा है ना बच्चों, ये रिंग में से देखो कितनी लाइंस जा रही है, एक दो तीन चार लाइंस जा रही है। ये इलेक्ट्रिक लाइंस नहीं है, ये मैग्नेटिक फील्ड की लाइंस है, ठीक है। तो ये जो एरिया है, ये जो एरिया है, देखो ये जो एरिया है, मैं रेड पोर्शन से दिखाता हूँ, ये जो एरिया है, ये जो आपका रिंग का एरिया है, इसमें से कितनी electric lines, sorry magnetic field के लाइंस जा रही है, दैट इज मैग्नेटिक फील्ड. इसको डिफाइन ऐसे किया जाता है कि magnetic field is nothing but flux per unit area, flux per unit area. एक सेकंड, इसको हटा देता हूँ मैं। फ्लक्स पर यूनिट एरिया मतलब क्या, इसको कहते हैं बच्चों मैग्नेटिक फ्लक्स। जैसे हमारे इलेक्ट्रिक फ्लक्स होते हैं उसी तरीके से होते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स अपॉन एरिया। चलो सपोज ये एग्जांपल को मैं और एक्सपांड करता हूँ। मान लो कि किसी एरिया में, किसी एरिया में आ, कुछ, चलो ठीक है, ये अभी ये केस में देखो, ये एरिया को देखो, ये एरिया में से कितने लाइंस जा रही है, चार लाइंस जा रही है। सपोज मैं ऐसा कोई मैग्नेटिक फील्ड ड्रॉ करता हूँ, चलो मान लो कि ये वाले रीजन में कुछ बहुत ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड है, देखो ये वाले रीजन में ऐसा मैं साइड में ही ड्रॉ करता हूँ। अब मैं यहाँ पे फिर से वो सर्कल ड्रॉ करूँगा।
ये रहा वो तुम्हारा एरिया। अब इस एरिया में से देखो, अब इस एरिया को कंपेयर करो, इसको मैं ए टू नाम देता हूँ और इसको ए वन नाम देता हूँ। पहले एरिया में और दूसरे एरिया में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एरिया छोटा भी है लेकिन ए टू में से मैग्नेटिक लाइंस देखो कितनी जा रही है, बहुत ज़्यादा जा रही है। तो यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड यानी कि बी बहुत ज़्यादा है, यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड कंपेरेटिवली कम है। क्लियर? तो मैग्नेटिक फील्ड को ऐसे डिफाइन किया जाता है, magnetic flux per unit area, या ये देखो magnetic field lines per unit area. Clear? अब इसका यूनिट बताओ सर, यूनिट भी बताएँगे, आप GAWANDE सर के यहाँ पे पढ़ रहे हो, मैं हर वो चीज़ बताऊँगा बच्चों। फाई, इसको मैं कहूँगा फाई, फाई मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स। अब ये फाई का यूनिट होता है बच्चों वेबर। क्या होता है? वेबर। अपॉन एरिया का यूनिट आपको पता ही है, मीटर स्क्वायर। तो मैग्नेटिक फील्ड का हमें सबसे पहले इंपॉर्टेंट थिंग यही होती है कि यूनिट याद करना है, ठीक है। यूनिट इसको और एसआई यूनिट में हम लिखते हैं टेस्ला। क्या लिखते हैं? टेस्ला। ये एसआई यूनिट है इसका। इसका सीजीएस यूनिट भी है, बिल्कुल होता है, वो होता है गॉस। क्या होता है बच्चों? गॉस, सीजीएस यूनिट कहते हैं उसको। क्या कहते हैं? सीजीएस यूनिट, ठीक है। मैं थोड़ा पहले पेजेस ऐड कर लेता हूँ फिर से, ठीक है। तो आप अभी इसका स्क्रीनशॉट ले लो, मैं नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ता हूँ। तो हमें इसका क्या याद करना है? यूनिट याद करना है, इसका फॉर्मूला याद करना है, ठीक है। डीसी पांडे में इस टॉपिक पे क्वेश्चन दिए हैं जो मैं नेक्स्ट लेक्चर में लूँगा, आज सिर्फ मैं फाउंडेशन बनाऊंगा। ये सब ठीक है, मैग्नेटिक फील्ड। अब ये रहा इसका डायमेंशन कैसे लिखोगे बी का? डायमेंशन तो यहाँ से लिख ही नहीं सकते हैं। डायमेंशन लिखने के लिए मैग्नेटिक फील्ड का हमें दूसरे तरीके से जाना पड़ेगा, दूसरा अप्रोच रखना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो अब मैं थोड़ा आगे बढ़ता हूँ। देखो वो डायग्राम्स को एक्सप्लेन करने से पहले मुझे थोड़ा कॉन्सेप्ट बताना है, समझो इस कॉन्सेप्ट को। अब हमारा ये तो क्लियर हो चुका है कि चार्ज मूव होता है तो करंट प्रोड्यूस होता है। मैं आपको एक सीक्वेंस बताता हूँ, चलो ठीक है। चार्ज मूव, क्यू मूव, क्या प्रोड्यूस होता है? करंट। इसके कारण क्या प्रोड्यूस होती है? बी। ये सीक्वेंस याद करना, क्यू आई बी, ठीक है, क्यू आई बी। अब दिक्कत ही क्या है, मेरा सबसे पहला सवाल है कि ठीक है सर, चार्ज के फ्लो होने से करंट प्रोड्यूस होगा, करंट प्रोड्यूस होने से मैग्नेटिक फील्ड होगा, तो मैग्नेटिक फील्ड एक कोई वेक्टर क्वांटिटी है क्या, कि स्केलर क्वांटिटी है? मैग्नेटिक फील्ड बच्चों एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसकी डायरेक्शन होती है और मैग्नीट्यूड भी होता है। क्या कि कहा मैंने, डायरेक्शन भी होती है और मैग्नीट्यूड भी होता है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा डायरेक्शन के बारे में, फिर आते हैं मैग्नीट्यूड कैसे निकालोगे। क्लियर? अब समझो, अब आते हैं मेन कॉन्सेप्ट पे। सपोज कोई ये कंडक्टर है, इसमें इस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, देख लो किस डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है। तो यहाँ पे मुझे पता है कि मैग्नेटिक फील्ड सेटअप होने वाली है, क्योंकि इसके अंदर के जो इलेक्ट्रॉन है वो ट्रैवल कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, और यहाँ पे होने वाली है प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड। अब मेरा दूसरा सवाल कि भाई इसके डायरेक्शन बताओ, तो डायरेक्शन हम पता लगता है बच्चों right hand right hand thumb rule से, राइट हैंड थंब रूल से।
ठीक है। अब राइट हैंड थंब रूल कैसे दिखाओगे, देखो आ, मेरे पास होगा ये इसकी डायग्राम, नहीं यहाँ पे नहीं है। आ, चलो ये रहा वो राइट हैंड थंब रूल। अब ये इमेजेस का मुझे काम है, देखो अरे थे लपली पहली वाली इमेज, थामा भाऊ दूसरी इमेज कुठे गेली का, इसको मैं पहले से ही कट कर लेता हूँ, ठीक है। इसको इसको यहाँ पे शिफ्ट कर ले, दो मिनट बच्चों, थोड़ा आप लगे तो इसको आगे कर सकते हो, आगे शिफ्ट कर सकते हो बिल्कुल। चलो ठीक है, हाँ दिस इज़ द रूल बच्चों, ये रहा आपका रूल। एक सेकंड ना, बस लास्ट मोमेंट, बस शेवटचा टाइम, हाँ होगी पूरी पूरी इमेज बढ़िया सी बन गई। देखो ये रहा वो कंडक्टर जिसमें करंट फ्लो हो रहा है, ये रहा, लाल पेन यूज़ करता हूँ, ये रहा वो कंडक्टर, दिख रहा है ये, जिसमें हाथ में पकड़ा हुआ कंडक्टर, दिस इज कंडक्टर. इसमें करंट कैसे फ्लो हो रहा है, इसमें करंट वर्टिकली अपवर्ड फ्लो हो रहा है। सॉरी येलो करंट, येलो लेना पड़ेगा। ये डायरेक्शन में, ये डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, देखो ये डायरेक्शन में, ये डायरेक्शन में क्या फ्लो हो रहा है, करंट फ्लो हो रहा है। रुक जाओ, इसकी जाड़ी थोड़ा बढ़ा देता हूँ। ये डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, ये डायरेक्शन में, अरे ये आ क्यों नहीं रहा, ठीक है, ये डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है। ओके, तो मैग्नेटिक फील्ड को कैसे बनी, मैग्नेटिक फील्ड, चलो थंब जो है हमें करंट की डायरेक्शन बताएगा और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हमें पता चलती है बच्चों ये हाथ से, यानी कि उंगलियों से, यानी कि आपके फिंगर्स से। तो मैग्नेटिक फील्ड देखो कैसी आई। मैग्नेटिक फील्ड बच्चों एक करंट कैरिंग कंडक्टर में गोल गोल दिखाई देती है। जैसे कि मान लीजिए कि आपका एक कंडक्टर है, इसमें करंट I flow हो रहा है, तो ये मैग्नेटिक फील्ड जो है बच्चों इसमें ऐसे दिखाई देती है, गोल सर्कुलर दिखाई देगी, ठीक है। अब इसी कॉन्सेप्ट को लगे तो मैं दूसरे एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो तो थोड़ा सा मैं मैग्नेटिक फील्ड का विजुअलाइजेशन दे देता हूँ। देखो सपोज, सपोज ये पेन जो है, this is a current carrying conductor, इसको मैं ऐसा रखता हूँ, इसके अंदर करंट फ्लो हो रहा है, ये रेड इंक दिख रहा है, दिस इंडिकेट्स कि ये डायरेक्शन में करंट जा रहा है। ओके, तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे सेटअप होगी, पहले राइट हैंड लो, आपका राइट हैंड लो, ठीक है। ये thumb indicates direction of current, thumb क्या इंडिकेट कर रहा है, डायरेक्शन ऑफ करंट, ये डायरेक्शन में आपका करंट फ्लो हो रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड दिखाएगा बच्चों ये फिंगर्स, ये फिंगर्स, ये फिंगर्स क्या दिखा रहे हैं, मैग्नेटिक फील्ड। तो ये डायरेक्शन में करंट फ्लो हो रहा है, तो मैग्नेटिक फील्ड कुछ ऐसे दिखाई देगी, देखो ऐसे, ये डायरेक्शन में, ठीक है। यानी कि मैग्नेटिक फील्ड जो होती है वो ऐसे गोल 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 फिरती है, गोल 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 घूमती है। क्लियर? अगर मान लो कि ऐसे डायरेक्शन में करंट फ्लो होता तो एक सेकंड ना, एक सेकंड, ये बहुत ज़्यादा, अगर सपोज ये डायरेक्शन में करंट फ्लो होता तो, तो करंट ये डायरेक्शन में, मैग्नेटिक फील्ड ये फिंगर्स, तो ये डायरेक्शन में, this is the direction of what, magnetic field. तो एक्चुअली मैग्नेटिक फील्ड होती कैसे है? आपने स्प्रिंग देखा है, स्प्रिंग, स्प्रिंग के अंदर ना एक कंडक्टर को रख दो, किसको रख दो, कंडक्टर को, किसके अंदर, स्प्रिंग के अंदर। स्प्रिंग ऐसा गोल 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 होता है, तो वो जो कंडक्टर है या वो जो रॉड है, वो रिफिल देखिए आप लोगों ने, रिफिल हम जो पेन यूज करते हैं टिकटॉक वाले, उसमें रिफिल होती है, ठीक है। तो वो रिफिल के अंदर जो स्प्रिंग होता है, समझ लो कि वो मैग्नेटिक फील्ड है, और वो जो रिफिल होती है वो करंट कैरिंग कंडक्टर है। तो ऐसी प्रकार के कुछ मैग्नेटिक फील्ड दिखाई देती हैं, ओके। तो चलो आते हैं अपने स्क्रीन पे। तो होप सो कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि मैग्नेटिक फील्ड दिखती कैसी है, ये ध्यान में आया। चलो ठीक है, तो यहाँ पे देखो अब और एक चीज़ है, अ, जैसे कि हमने डायरेक्शन तो पता कर लिया, जैसे कि मैं बेसिक एग्जाम्पल बताता हूँ आपको। तो ये डायरेक्शन में अगर करंट फ्लो हो रहा हो तो मैग्नेटिक फील्ड देखो ऐसे जाएगी, ये ऐसे, और यहाँ से ऐसे बाहर आएगी, ठीक है। अगर यही मैग्नेटिक करंट अगर ऐसे फ्लो होता तो मैग्नेटिक फील्ड सर्कुलर ही बनेगी, लेकिन, लेकिन, लेकिन वो यहाँ से बाहर निकलेगी और यहाँ से अंदर जाएगी। सर ये अंदर जाएगी बाहर जाएगी, ये क्या चीज़ है, इसको बेटा मैं बाद में बताऊंगा जब हम बात करेंगे डॉट मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है और क्रॉस मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है। आ ध्यान में थोड़ा बहुत तो भी। तो मेरे पास और एक इमेज है, हाँ, मैग्नेटिक फील्ड बच्चों सेम इसी प्रकार से दिखती है। इमेजिन करो कि ये कंडक्टर के अंदर, सॉरी ये स्प्रिंग के अंदर एक कंडक्टर होता है, तो ये जो दिख रहा है ना स्प्रिंग, ये एग्जैक्टली मैग्नेटिक फील्ड ऐसे गोल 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 होती है। क्लियर? तो चलो ये हमने डायरेक्शन देख ली मैग्नेटिक फील्ड की। अब बात करते हैं एक बेसिक लॉ के बारे में जिसका नाम है biot savart law. बराबर वाच जाईल biot savart law. अर्धे पोट्ट त्याला वाचताच नाही येत, काहीच्या काही वाचून देता तुम्ही त्याला, जरा बघा आता। biot savart law क्या कहता है पहले ये समझो, ठीक है। biot savart law के अकॉर्डिंग हमें ये पता चलता है कि मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड कितना है। डायरेक्शन तो हमने राइट हैंड रूल से लगा दी, मैग्नीट्यूड बताओ भाई कैसे होगा। तो ठीक है भाई, मैग्नेटिक फील्ड से हम मतलब करंट कैरिंग कंडक्टर से मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड फाइंड करना जा रहे हैं। तो वो देखो अभी सबसे पहले हम क्या करेंगे, कंडक्टर ले लेंगे। सर ये तो सांप जैसी चीज़ आपने ड्रॉ कर दी, बच्चों ये सांप नहीं है, ये कोई भी कंडक्टर है, कोई भी शेप का, रैंडम ले लिया मैंने। इमेजिन करो कि इसमें से कोई करंट फ्लो हो रहा है, that is I. मैं एक एक टर्म्स लिखता हूँ, I is what, current, जो कि फ्लो हो रहा है आपके इस कंडक्टर में से, ये वायर में से। चलो ठीक है, उसके बाद अब इस वायर की बहुत लंबी लेंथ होगी, हमें नहीं पता इस वायर की लेंथ क्या है, लेकिन मैं इस वायर का बहुत सा छोटा सा भाग लेना चाहता हूँ, बस छोटा सा पार्ट लेना चाहता हूँ, इतना सा पार्ट लेना चाहता हूँ।
क्लियर? इतना सा पार्ट लेना चाहता हूँ। ये मेरा पूरा वायर नहीं है, ये पूरे वायर में से मैंने सिर्फ छोटा सा पार्ट काट दिया है। अब ये करंट जो है इस छोटे से पार्ट में से भी गुजरेगा, बिल्कुल गुजरेगा। अब इस छोटे से पार्ट को क्या कहते हैं? इस छोटे से पार्ट को हम कहेंगे बच्चों डीएल। डीएल यानी कि क्या होता है? डीएल यानी कि होता है element of length. Element of length, element of length मतलब पूरे लेंथ का छोटा सा पार्ट, एलिमेंट ऑफ लेंथ। और ये एक वेक्टर क्वांटिटी कहता है, कहलाता है। biot savart law के कारण, करंट अकॉर्डिंग ये जो आपका कंडक्टर का छोटा सा पार्ट है वो एक क्या है, वो एक वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक है, चलो मान लो कि मुझे ये पॉइंट पे देख लो, ये पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी है। कौन से पॉइंट पे? ये पॉइंट पी पे मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी है। अगर मुझे इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी है तो आपका जो ये एलिमेंट ऑफ लेंथ है यहाँ के सेंटर से एक लाइन जोड़ो इसके साथ। सबसे पहले लाइन जोड़ो। इसे क्या कहोगे सर आप? इसे हम कहेंगे बच्चों आर वेक्टर. अब ये आर वेक्टर क्या है? R vector is position vector. क्या कहते हैं इसको? पोजीशन वेक्टर। ठीक है, अब biot savart law के कारण देखो बच्चों इसका कोई डेरिवेशन नहीं है, इसका कोई प्रूफ नहीं है, बस उसने बायोट मतलब प्रूफ है, biot savart law ने क्या किया, एक एक्सपेरिमेंट किया, एक्सपेरिमेंट किया और उस एक्सपेरिमेंट के बेसिस से हमें एक रिजल्ट दिया। जैसे कि आपको नीट करना है, ठीक है, हमें पता चल गया था कि पहले करंट कैरिंग कंडक्टर के आसपास मैग्नेटिक फील्ड होती है, जो हमने राइट हैंड रूल से बता दिया। ठीक है, तो हमें अब ये बताना है कि भाई मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड कितना है। जैसे कि आपको नीट करना है, आपको पता चल गया आपके अंदर क्या आत्मा कह रही है कि आपको नीट करना है, तो फिर उसके बाद आपने बहुत सारे कोचिंग क्लासेस को देखा कि भाई कौन सी कोचिंग क्लासेस बेस्ट है, आपने बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए और फिर आपको नाम पता चला GAWANDE सर का, वाह वाह। फिर आपको पता चला कि हाँ तेजस सर है जो WARDHA में फिजिक्स पढ़ाते हैं और बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं, वाह वाह क्या बात है बच्चों। देखो, और फिर आपका मैग्नीट्यूड पता चला, आपका नीट में एक स्कोर पता चला। देखो अब भाई साहब का कहना क्या है, ये biot savart law का कहना क्या है समझो। उसका कहना क्या है कि मुझे पूरी लेंथ से मैग्नेटिक फील्ड नहीं फाइंड करना है, मुझे सिर्फ ये छोटे से लेंथ से मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करना है और उसके कारण जो मैग्नेटिक फील्ड फाइंड होगी उसको मैं नाम दूँगा डीबी। पहली बात तो डीबी क्यों? डीबी मतलब बच्चों स्मॉल मैग्नेटिक फील्ड। डीबी ये वर्ड का मीनिंग ये होता है स्मॉल, स्मॉल क्या, मैग्नेटिक फील्ड। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं। ये स्मॉल मैग्नेटिक फील्ड उसने कहा कि ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है करंट से, जितना ज़्यादा करंट ये वायर से फ्लो होगा उतनी ज़्यादा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगी इस पॉइंट पी पे। क्लियर? चलो भाई ये पहला रिलेशन उसने बताया। दूसरा रिलेशन उसने बताया कि जितनी ज़्यादा ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है आपकी लेंथ डीएल से, एलिमेंट ऑफ लेंथ से डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, सेकंड लॉ।
थर्ड बात उसने बोली, थर्ड बात उसने बोली कि ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये साइन थीटा को भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सर साइन थीटा ये कहाँ से आ गया? अब देखो ये थीटा क्या होता है, ये ही तो इंपॉर्टेंट है। ये थीटा होता है बच्चों, ये ये होता है थीटा, ये this is the angle theta. Sir ये थीटा किसके बीच में होता है बच्चों? ये थीटा आपका पोजीशन वेक्टर आर, आपका पोजीशन वेक्टर आर और ये जो आपका एलिमेंट ऑफ लेंथ था that is DL, इसके बीच में होता है। सर ये तो अभी 90 डिग्री दिख रहा है, not always, ये 90 डिग्री नहीं रहेगा, ज़रूरी नहीं है कि 90 डिग्री ही होगा। यहाँ पे देख के देखो कुछ ना कुछ एंगल बन रहा है, तो this angle is theta, जो कि किसके बीच में है? थीटा जो है ये theta between R vector and DL vector के बीच में है। क्लियर? अब सर फोर्थ लॉ, सर इतना ही है क्या? इतना नहीं है, इतना नहीं है। उसने बोला कि ये magnetic field inverse square law भी फॉलो करता है। सर इनवर्स स्क्वायर लॉ क्या होता है? ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस के स्क्वायर से। जितना दूर जाओगे उतनी मैग्नेटिक फील्ड कम होगी। इन चारों लोगों को अगर मैं समराइज करूं तो मुझे पता चलता है कि magnetic field is directly proportional to I dl and then sine theta upon R का स्क्वायर। चलो सर ये हमें पता तो चल गया। यहाँ से मैं प्रोपोर्शनैलिटी की साइन अगर हटाऊँ तो एक पैरामीटर आता है mu zero upon four pi, ये एक कांस्टेंट टर्म है बच्चों। उसके बाद हम लिखेंगे I D L sine theta upon what R square. ये म्यू जीरो अपॉन पाई एक कांस्टेंट है। अब म्यू जीरो मतलब होता है परमियाबिलिटी। क्या होता है? परमियाबिलिटी। जैसे कि हमारे पास परमिटिविटी होती है उसी तरीके से परमियाबिलिटी होती है फ्री स्पेस की। किसकी? फ्री स्पेस की। क्लियर? इसके बारे में मैं अलग से डिस्कशन करूंगा, यहाँ पे नहीं। आपको सिर्फ याद रखना है कि इसकी वैल्यू होती है four pi ten to the power minus seven. Unit वगैरह मैं सब बाद में बताऊंगा, अभी नहीं, ठीक है। अब उसी पे आते हैं, हमें बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन देखने हैं। Mu zero upon four pi I D L sine theta upon R का स्क्वायर। अब इस पे एमसीक्यू कैसे पूछते हैं जे डबल ई और नीट में, ये देखो। अब यहाँ पे लगता है बच्चों पूरा क्रॉस प्रोडक्ट। पहले तो मुझे ये बताओ A vector cross B vector ये क्या होगा? A vector cross B vector होता है बच्चों ए बी साइन थीटा, यही होता है। एक्चुअल में यहाँ पे क्या होता है, magnitude of A magnitude of B sine theta. उसी तरीके से अगर मैं यहाँ पे सिंपल सा तुमको ये सवाल पूछूं कि बताओ भाई ये डीएल एक वेक्टर है, इसका मैं क्रॉस प्रोडक्ट ले लूँ पोजीशन वेक्टर के साथ, सेम तरीके से मुझे आंसर बताओ अभी क्या होगा। ए क्रॉस बी मतलब क्या होता है, ए बी साइन थीटा। उसी प्रकार से डीएल क्रॉस आर क्या होगा, वो होगा DL magnitude of DL Magnitude of R into what, sine theta, यही होगा ना। अब ज़रा देखो, अब मैं ये मैग्नीट्यूड को नहीं लिखता हूँ, सिंपल लिखता हूँ। अब ज़रा देखो मैं इसको मैं क्या लिखता हूँ, D L into sine theta. Sir R का आ गया, ये आर को, ये आर को मैं यहाँ पे लाता हूँ। देखो ये डी एल वेक्टर था, क्रॉस आर वेक्टर था, इसके नीचे मैं ये आर को लेके आता हूँ। सर ये आर का मैग्नीट्यूड है, इसलिए मैंने यहाँ पे देखो वेक्टर नहीं दिया, वो वेक्टर नहीं वो मैग्नीट्यूड है, तो इसलिए वहाँ पे सिर्फ आर दिखाना पड़ेगा मुझे। क्लियर? तो देखो मुझे डी एल साइन थीटा की वैल्यू क्या मिल गई। सर ये डी एल साइन थीटा कहाँ पुट करना है, ये देखो यहाँ पे, ये आई को हटा दो, आई को साइड में रखो, ये डी एल दिख रहा है, डी एल साइन थीटा, उसके जगह अब मैं पुट करूंगा ये पैरामीटर। तो मैं लिखता हूँ D B equals to mu zero upon four pi multiplied by current in a bracket, in a bracket D L sine theta था। अब डी एल साइन थीटा के जगह पे मैं लिखूंगा D L vector cross R vector upon R की पावर अपॉन, अपॉन क्या है यहाँ पे आर, और ऑलरेडी इसके नीचे क्या था, आर की पावर दो। तो भाई इसको रीअरेंज करेंगे हम, इसको रीअरेंज करेंगे mu zero upon four pi in bracket I D L cross R vector. अब नीचे क्या है बच्चों, आर स्क्वायर और आर, तो यहाँ पे क्या आएगा, आर क्यूब आएगा। तो ये है बच्चों vector form of what, magnetic field. एक बार जे डबल ई में इससे और डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछ लिया था, डिफिकल्ट नहीं था, उसमें दिमाग लगाना था रे। देखो ये कैसा घुमाते हैं क्वेश्चंस को। अब आपको ये बताइए ये क्या होता है, इसको कहते हैं यूनिट वेक्टर। क्या कहते हैं इसको, यूनिट वेक्टर। यूनिट वेक्टर को कैसे डिफाइन किया जाता है, यूनिट वेक्टर को डिफाइन किया जाता है वही vector R divided by its magnitude, या फिर इसको ही मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, R vector divided by its magnitude is called unit vector. जरा इस क्वेश्चन को मैं फिर से रीअरेंज करूंगा, फिर से रीअरेंज करूंगा, फिर से आंधी तूफान आएगी और इस फॉर्मूले को रीअरेंज करेगी कुछ इस प्रकार से। देखो अभी D L vector cross R vector, अब मेरे पास आर क्यूब है, अब मैं आर क्यूब को ऐसे लिखता हूँ, एक बार आर स्क्वायर लिखता हूँ और ये एक बार ये आर को अंदर भेज देता हूँ। क्या कर देता हूँ, अंदर भेज देता हूँ। अब अंदर भेजने के बाद मैं इसको डिवाइड भी कर देता हूँ, I upon R square in a bracket. अब मैं इसको ऐसे रीअरेंज करता हूँ, D L vector cross R vector upon R. क्या क्या समझा क्या मैंने? अब मैंने ये आर को दो में से सिर्फ एक को ही डिवाइड कर सकते हैं ना, हम किसी एक को ही डिवाइड कर सकते हैं, तो मैंने सिर्फ आर वेक्टर को डिवाइड किया। अब ज़रा इसको देखो, ये क्या चीज़ है, दिस इज यूनिट वेक्टर. ये रहा बच्चों, ये रहा, ये देखो ये क्या है, यूनिट वेक्टर है। तो यही फॉर्मूला क्या बनेगा, यही फॉर्मूला बनेगा आपका mu zero upon four pi I upon R square in a bracket D L vector cross R unit vector. आया ध्यान में? तो ये नया फॉर्मूला बन गया आपका। तो बच्चों इस लेक्चर में इतना ही, ठीक है, इस लेक्चर में इतना ही, क्योंकि इसके बाद के जो टॉपिक है वो पढ़ाने के लिए मुझे और टाइम लगेगा और मैं चाहता हूँ कि कम से कम टाइम में तुमको ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान दूँ। ओके, चलो ठीक है, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, मेरे जैसे गरीब आदमी की मदद कर देना, थोड़ा सा चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट सेक्शन में बताओ कि तुम कौन से डिस्ट्रिक्ट से हो। ठीक है, तो thank you so much for watching this video, bye everyone.